हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर हमने पहले किसी कंपनी में डीमेट अकाउंट ओपन किया था लेकिन हमने ही सोच समझ के उसको बंद कर दिया, लेकिन अभी के टाइम पर हमें ज़रूरत पड़ रही है क्योंकि हमें उसी डीमेट अकाउंट के अंदर ट्रेडिंग करनी है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से बंद हुए डीमेट अकाउंट को दोबारा से ओपन कर सकते हैं। दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ हम आपको ये बताएंगे कि अगर आपका अकाउंट आप एक साल तक उसको यूज नहीं करते हैं, जैसे कि आपने Angel One में अकाउंट बनाया, उसको एक साल तक यूज नहीं किया, तो वो आपका अकाउंट डोरमेंट हो जाएगा। तो हम पहले बात करेंगे कि बंद हुए डीमेट अकाउंट को हम दोबारा से ओपन कैसे करें। तो देखो, ग्रो वालों का कहना तो ये है कि अगर आपने हमारी कंपनी में डीमेट अकाउंट ओपन कर लिया और फिर वो आपने बंद कर दिया तो आप उसको दोबारा से ओपन कर ही नहीं सकते, क्योंकि पहले आपने उसको बंद क्यों किया, कंपनी आपसे कोई चार्ज तो कर नहीं रही थी, ग्रो एप्लीकेशन एएमसी चार्ज भी नहीं लेता है, तो इसीलिए उनका सीधा कहना है कि बंद कर दिया। अब अगर आपको ग्रो में ही ट्रेडिंग करनी है तो आप किसी दूसरे नाम से किसी दूसरे के डॉक्यूमेंट पर अकाउंट ओपन कर लो, फिर आप ट्रेड कर लेना। जैसे कि मैंने अपना बंद कर दिया, अब मैं पापा के नाम से बना लूँ और उस डीमेट अकाउंट को मैं खुद हैंडल करूँ। तो इस तरीके से ग्रो का फंडा है। अब Angel One वन वालों का दोस्तों फंडा ये है कि अगर आपने डीमेट अकाउंट बंद कर दिया, जैसे कि दो साल पहले खोला था, आज उसको बंद कर दिया और अब मैं उसको फिर ओपन करूं अगर एक महीने बाद, तो ओपन नहीं होगा। उनका कहने का मतलब ये है कि अगर आपने बंद किया है तो अब नब्बे दिन का समय बिताओ, नब्बे दिन बाद आप डीमेट अकाउंट दोबारा से ओपन Angel One में कर सकते हैं। लेकिन कैसे होगा, डीमेट अकाउंट जब आप ओपन करने का प्रोसेस करेंगे ना, तो वो आपको बता देगा कि आपका PAN card number already registered, या फिर आप आधार कार्ड नंबर डालेंगे, आप जो भी डिटेल डालेंगे, अगर आप मोबाइल नंबर भी डालेंगे ना, तो वो आपको बता देगा कि ये नंबर पहले से रजिस्टर्ड है। तो इसके लिए आपको Angel One का एक सपोर्ट करके ऐसे नंबर मेल आईडी है, ठीक है, तो आपको उस पर मेल करना रहता है, मेरा नाम ये है, मेरा मोबाइल नंबर ये है, मेरा मेल आईडी ये है, PAN card number, Aadhaar card number, ये डिटेल आपको भेजनी होती है कि मैंने अपना डीमेट अकाउंट क्लोज कर दिया था और अब मैं इसको दोबारा से ओपन करना चाहता हूँ, कृपया करके जो जानकारी मैं आप उनको बता सकती हैं कि जब मैं प्रोसेस करने के लिए जा रहा हूँ तो ऑलरेडी रजिस्टर्ड आ रहा है, तो आप हमारी इस जानकारी को डिलीट कर दीजिए। तो वो क्या करेंगे, डिलीट कर देंगे और आपको मेल करेंगे कि अब आप डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और दोस्तों जब मेल की बात आती है ना तो डर लगने लगता है कि भाई मेल तो हमें इंग्लिश में करना पड़ेगा। तो देखो ज़रूरी नहीं है वो आप इंग्लिश में ही करो, आप मेल को भी हिंदी में कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप कस्टमर केयर से कॉल कर लीजिए, तो कस्टमर केयर वाले आपको सब सपोर्ट करेंगे और वो आपका एक न्यू अकाउंट ओपन करवा देंगे। तो दोस्तों ये Angel One का हुआ कि 90 दिन तक आप demat Account को ओपन नहीं कर सकते। 90 दिन बाद आपको अपनी जो इन्फॉर्मेशन है तो वो डिलीट करवानी होती है, उसके बाद आप दोबारा से ओपन कर सकते हैं। अब दोस्तों बात ये आती है कि आपका Zerodha हुआ, ठीक है, आपका Upstox हुआ, तो इन दूसरी कंपनियों का भी लगभग लगभग सेम फंडा है। तो अगर आप और चीज़ें कंफर्म करना चाहते हैं तो कस्टमर केयर से कॉल कर सकते हैं। आपका जिस भी कंपनी में demat Account है आप उसका नाम लिख के कस्टमर केयर नंबर डाल देंगे तो ये जानकारी आपको गूगल पर मिल जाएगी, मतलब कि नंबर आप उसका गूगल से ले सकते हैं, फिर आप कस्टमर सर्विस से बात कर सकते हैं। और जो आप न्यू Demat Account ओपन करेंगे तो उसका जो क्लाइंट कोड है वो भी न्यू जनरेट होके आपको मिलेगा। तो आपने पहले demat Account ओपन किया था, वो आपने बंद कर दिया, उसका क्लाइंट कोड कोई दूसरा था, अब आप न्यू अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो क्लाइंट कोड भी आपको न्यू मिलेगा। अब हम बात करते हैं कि अगर आपका अकाउंट डोरमेंट हो गया है, मतलब कि 12 महीने आपने यूज नहीं किया तो वो आपका अकाउंट डोरमेंट हो गया। अब उसको आप रीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको एप्लीकेशन में लॉगिन करना है। लॉगिन होगा, सारी चीज़ें होंगी, आपको इंटरफेस भी पूरा दिखेगा, लेकिन बात यह है कि आप कोई भी ऑर्डर प्लेस नहीं कर पाएंगे, आप फंड विड्रॉ नहीं कर पाएंगे, आप फंड उसमें ऐड भी नहीं कर पाएंगे, किसी भी सर्विस का यूज नहीं कर पाएंगे। सर्विस आपको दिखेंगी तो सब, लेकिन जब भी आप किसी भी ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो बोलेंगे कि आपका अकाउंट डोरमेंट हो गया है, अब आप इसको दोबारा से केवाईसी करिए, इस अकाउंट को रीएक्टिवेट करिए। रीएक्टिवेट का ऑप्शन आता है। तो दोस्तों अगर आप अपने demat Account को रीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो इस टॉपिक पर मैंने कुछ demat Account पर वीडियो बना दिया है। सिंपल सी चीज़ है, आप demat Account को लॉगिन करेंगे, पहले ही आपको मैसेज पॉपअप होगा कि आपका अकाउंट डोरमेंट है, कृपया करके इसको आप रीएक्टिवेट कर लीजिए। तो दोस्तों ये सिंपल सा प्रोसेस है। ये मुझे कमेंट करके किसी ने पूछा था तो मैंने आपको इसका जवाब दे दिया। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।